Hello everyone, welcome to my channel. इस वीडियो में हम समझते हैं कि decoder क्या होता है, एक decoder की बेसिक प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, क्या इसका बेसिक ब्लॉक डायग्राम होता है। देन उसके बाद हम समझते हैं कि जैसे हमें टू क्रॉस फोर decoder को अगर इम्प्लीमेंट करना है तो उसके लिए ब्लॉक डायग्राम क्या होगा, उसके लिए ट्रुथ टेबल क्या होगी और उसका सर्किट जो है वो किस तरीके से डिज़ाइन होगा। तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगा, राइट। तो देखिए, जो decoder होता है वो बेसिकली क्या होता है, it is a combinational circuit. ये एक कॉम्बिनेशनल सर्किट होता है, ठीक है, जो कि डिकोड करता है एन इनपुट्स को टू पावर एन आउटपुट्स में, ठीक। मीन्स कि जो decoder होगा, ठीक है ना, उसके इनपुट साइड में क्या होगी, एक एन बिट की बाइनरी इंफॉर्मेशन होगी, ठीक है। और उसके अकॉर्डिंग क्या होगा कि आउटपुट जो कि आपके पास two power n maximum outputs होंगे, उसमें से कोई एक आउटपुट जो है वो एक्टिव हो जाएगा, एक टर्मिनल जो होगा वो एक्टिव हो जाएगा as per the given input pattern, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन पहले हम नोट कर लेते हैं, फिर इसके बाद में डिस्कस करेंगे इसके और क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, राइट। तो देखिए, decoder जो होता है, अगर उसके लिए हम ब्लॉक डायग्राम ड्रॉ करें तो एक किसी decoder में एन इनपुट लाइन होंगी, एन इनपुट लाइंस, और यहाँ पे टू पावर एन आउटपुट्स होंगे, two power n output lines या टर्मिनल्स होंगे, ठीक। और साथ में इसमें क्या होगा कि एक इसमें इनेबल लाइन होगी ई, ठीक। ये ई क्या है, E is the enable line. इसका यूज़ क्या है कि if E is equal to zero, ठीक, then decoder will be off, decoder will be off और डिसेबल्ड। इसका मतलब क्या है कि अगर यहाँ पे हमने ई की वैल्यू ज़ीरो अप्लाई कर दी तो जितने भी आउटपुट टर्मिनल्स हैं सब पे क्या मिलेगा, जीरो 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 जीरो। ये देखिए इस तरीके से होता है, जैसे आपके पास टीवी का रिमोट है तो आप टीवी में रिमोट से चैनल तभी चेंज कर पाओगे जब टीवी ऑन होगी, जब उसमें सप्लाई दी जाएगी, ठीक है। तो उसी तरीके से ये decoder है। तो decoder क्या करेगा कि जो एन बिट का हमने यहाँ पे बाइनरी पैटर्न अप्लाई किया उसके अकॉर्डिंग किसी एक आउटपुट टर्मिनल को ये एक्टिव कर देगा, मीन्स कि वहाँ पे वन होगा, बाकी सब जगह ज़ीरो होगा। तो ये काम तब करेगा जब E इक्वल टू वन होगा। अगर E इक्वल टू ज़ीरो हुआ तो आप कोई भी बाइनरी पैटर्न अप्लाई कीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आउटपुट पे क्या मिलेगा आपको, zero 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 zero, means कि कोई भी आउटपुट टर्मिनल एक्टिव नहीं होगा, राइट। तो E इक्वल टू वन पे ही ये decoder एक्टिव होगा, ठीक है। देन decoder, तभी decoder इनेबल होगा या ऑन होगा जब ई की वैल्यू क्या होगी, ई यहाँ पे इनेबल लाइन है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये हमने क्या ड्रॉ किया है, ये है block diagram, this is the block diagram of decoder, ठीक। अच्छा, अगर हम यहाँ पे एग्जांपल्स की बात करें, ठीक, तो देखिए जैसे आपके पास होता है क्या, binary to octal decoder, binary to octal decoder, ठीक है, जिसमें बेसिकली क्या होता है, थ्री इनपुट्स होते हैं और एट आउटपुट्स होते हैं, तो इसको बोलते हैं थ्री क्रॉस एट decoder, ठीक है। इसी तरीके से बाइनरी टू हेक्साडेसिमल decoder होगा जिसमें फोर इनपुट होंगे, सिक्सटीन आउटपुट होंगे, ठीक है, two power n output that is two power four that is sixteen output होंगे। इसी तरीके से बाइनरी टू डेसिमल decoder भी होता है, ठीक है, जिसमें आपके पास थ्री इनपुट्स होंगे और आउटपुट जो एक्टिव आउटपुट्स होंगे वो कितने होंगे, टेन, ठीक है, और रिमेनिंग आउटपुट्स टर्मिनल क्या होंगे, वो डोंट केयर कंडीशंस होती हैं, वो यूज़ नहीं होती, राइट। तो इसी तरीके से यहाँ पे लिख देते हैं सारी चीज़ें। तो देखिए ये तो हो गए एग्जाम्पल्स ऑफ decoder, तो ये हमने यहाँ पे बेसिक क्लियर कर लिया। अब हम देखेंगे कि अगर हमें टू क्रॉस फोर या two to four decoder implement करना है, उसका सर्किट डायग्राम ड्रॉ करना है, ठीक है, या उसकी वर्किंग समझनी है और उसकी ट्रुथ टेबल इंप्लीमेंट करनी है, तो वो किस तरीके से होगी, राइट। तो अब शुरू करते हैं implementation of two cross four decoder. तो देखिए टू क्रॉस फोर की वर्किंग समझने के लिए पहले हम क्या करते हैं, एक ब्लॉक डायग्राम इसका ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो block diagram of two cross four decoder में क्या होगा, टू क्रॉस फोर decoder टू क्रॉस फोर में टू इनपुट्स होंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमने दो इनपुट अप्लाई कर दिए, ए एंड बी, ठीक, inputs, and it will have four outputs, ठीक, in the form of Y naught, Y one, Y two and Y three, ठीक। और इसमें एक क्या होगी, enable line. Eleven enable line का फंक्शन मैंने अभी बताई दी आपको, ठीक। अच्छा, ये जो दो है इनपुट्स हैं ये बेसिकली क्या है, सिलेक्शन इनपुट्स। सिलेक्शन इनपुट्स क्यों? क्योंकि देखिए अगर इनकी वैल्यू अगर ज़ीरो ज़ीरो हुई, देखिए इसकी इसका फंक्शन समझ लेते हैं, इसका ऑपरेशन, कि अगर ए और बी दोनों क्या हुए ज़ीरो ज़ीरो, अगर ये दोनों ज़ीरो ज़ीरो हुए तो जो पहला वाला आउटपुट टर्मिनल है इट विल बी सेलेक्टेड, मतलब ये टर्मिनल एक्टिव हो जाएगा, यहाँ पे वन आ जाएगा। अगर इसकी वैल्यू पैटर्न क्या हुआ zero one, then Y one terminal will be active, ठीक है। If it is one zero, ठीक, then Y two terminal will be active, and if both inputs are one one, तो उस केस में वाई थ्री टर्मिनल एक्टिव हो जाएगा, मीन्स कि यहाँ पे हमें वन मिलेगा और बाकी टर्मिनल्स क्या हो जाएंगे जीरो जीरो जीरो, तो ये टर्मिनल सेलेक्ट हो जाएगा और एक्टिव हो जाएगा। कहने का मतलब कि अगर सपोज यहाँ पे आपने चार अलग अलग डिवाइसेस को कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है, device A B suppose X W X Y और जेड, तो अगर आपने जीरो जीरो दिया तो डिवाइस जो डब्लू है वो एक्टिव हो जाएगी, वो ऑन हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमें कोई भी फंक्शन अगर हमें सेलेक्टिवली ऑपरेट कराना है तो यहाँ से हम कंट्रोल करके किसी भी पर्टिकुलर टर्मिनल को एक्टिव कर सकते हैं। तो ये तो हो गई इसकी वर्किंग, ठीक है। इसी वर्किंग के बेसिस पे अब हम ट्रूथ टेबल को इम्प्लीमेंट करेंगे, राइट। तो देखिए इसकी ट्रूथ टेबल को कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे। इनेबल लाइन, अगर इनेबल लाइन सपोज ज़ीरो है इसमें, ठीक है ना, तो ए और बी की कुछ भी वैल्यू हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक। आउटपुट क्या होंगे यहाँ पे जीरो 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 जीरो, मतलब कोई भी टर्मिनल यहाँ पे एक्टिव नहीं होगा, सब पे क्या मिलेगा आपको जीरो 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 जीरो, ठीक। नेक्स्ट, अगर इनेबल लाइन वन है तो हमारे पास चार कंडीशन बनेंगी ए और बी के लिए, ठीक, क्योंकि दो वेरिएबल के केस में चार केसेस होते हैं, zero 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 one, one zero and one one. तो इनेबल लाइन अगर वन है, ठीक है, एंड ए और बी की वैल्यू क्या है जीरो जीरो, तो उस केस में पहला वाला टर्मिनल एक्टिव हो जाएगा, मीन्स कि यहाँ पे मिलेगा आपको वन और बाकी जगह जीरो। इनेबल लाइन वन है और आपने दे दिया यहाँ पे जीरो वन इनपुट, तो यहाँ पे वाई वन जो टर्मिनल है second terminal it will be active, तो यहाँ पे आ जाएगा वन, बाकी जगह जीरो।
ठीक, इसी तरीके से अगर यहाँ पे हमने वन जीरो अप्लाई किया तो ये वाई टू वन हो जाएगा, क्योंकि वन जीरो का जो इक्विवेलेंट डेसिमल क्या होता है टू, इसी वजह से वाई टू जो सबस्क्रिप्ट लिखा है टू ये एक्टिव हो जाएगा, ठीक है ना, ये वाला टर्मिनल, तो बाकी जगह जीरो। और लास्ट केस क्या बचा आपके पास, जब दोनों ये वन वन होंगे तो वाई थ्री एक्टिव हो जाएगा और बाकी सब जीरो, ठीक। अच्छा, अब इस ट्रुथ टेबल की हेल्प से अगर हम मिनिमाइज्ड एक्सप्रेशन फाइंड कर रहे हैं, ठीक, किसके लिए, ये y naught y one y two y three के लिए, तो why not के लिए एक्सप्रेशन क्या आएगा, देखिए why not के लिए एक्सप्रेशन आएगा, ये वन कब है, ये वन है जब ई की वैल्यू वन है, ए और बी की वैल्यू जीरो जीरो है, तो यहाँ पे लिखेंगे y naught is equals to E A bar B bar, ठीक है। इसी तरीके से y one is equals to क्या हो जाएगा, E A bar B, A bar B. Y two क्या हो जाएगा, वाई टू वन कब है, केवल एक कंडीशन पे ई और ए वन वन है तो ये नॉर्मल फॉर्म में आएंगे, बी क्या है कॉम्प्लीमेंट फॉर्म में क्योंकि ये जीरो है, तो E A B bar and Y three will be E और ए और बी दोनों वन वन है तो ए बी, ठीक। अब इन्हीं एक्सप्रेशन को हमें क्या करना है, इम्प्लीमेंट करना है। तो अब देखिए इसके लिए सर्किट हम कैसे ड्रॉ करेंगे। अब देखिए हमें टू क्रॉस फोर decoder के आउटपुट्स इंप्लीमेंट करने हैं। ये जो आउटपुट्स हैं मैंने यहाँ पे नोट कर लिए हैं, right, y naught y one y two and y three. अब देखिए इसके लिए हम सर्किट कैसे ड्रॉ करेंगे। तो देखिए सर्किट ड्रॉ करने के लिए हमें क्या चाहिए, ए चाहिए, ए बार, बी चाहिए, बी बार और एक ई चाहिए, ठीक। तो देखिए यहाँ से हम, ये हमारे लिए हो गया ए, ठीक, ये हो गया बी, और ए बार के लिए हमें इसको not gate से पास करना होगा इन्वर्टर से, ये हो जाएगा ए बार, इसी तरीके से ये हो जाएगा बी बार, ठीक। और साथ में हमें चाहिए यहाँ पे ई, तो ई के लिए हम ये इनेबल लाइन जो है उसके लिए ये हमने लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक। अब देखिए why not को इम्प्लीमेंट करना है, हमें चारों आउटपुट्स को इम्प्लीमेंट करना है। We require four number of AND gates, तो यहाँ पे हम four number of AND gates draw कर लेते हैं, वन टू थ्री एंड फोर, ठीक।
ठीक, इनके आउटपुट्स क्या होंगे, इन गेट्स के, इन एंड गेट्स के आउटपुट हमें चाहिए क्या, Y naught, Y one, Y two and Y three. ठीक, तो why not कैसे मिलेगा हमें, पहले तो हमें देखिए ई जो है वो सभी में कनेक्ट करना है। ठीक है, E is common to all the AND gates. तो पहले देखिए आपने ई को, इनेबल लाइन को हर एक एंड गेट से कनेक्ट कर दिया। ठीक है, अब रिमेनिंग लाइंस को आपको कनेक्ट करना है। ठीक, ए बार बी बार, तो ए बार यहाँ से मिल जाएगा आपको और बी बार आपको यहाँ से मिल जाएगा। ठीक, ये इम्प्लीमेंट हो गया। इसके बाद A bar B Y one के लिए ए बार और बी आपको यहाँ से मिल जाएगा, ये भी इम्प्लीमेंट हो गया। वाई टू के लिए ए बी बार चाहिए आपको, तो ए आपको यहाँ से मिलेगा और बी बार आपको रेड वाली लाइन से। ठीक, और लास्ट गेट ए बी, तो ए आपको यहाँ से और बी आपको इस पॉइंट से मिलेगा। तो आपका ये सर्किट ड्रॉ हो गया। This is the circuit for two cross four decoder. ठीक है, इसी तरीके से अगर आपको थ्री क्रॉस एट decoder भी इम्प्लीमेंट करना है तो उसके लिए थ्री इनपुट्स हो जाएंगे, A B C and eight number of outputs हो जाएंगे। तो इसी में आप एक्सटेंड कर सकते हैं, यहाँ पे सी और आ जाएगा इनपुट में और यहाँ पे फोर इनपुट फोर आउटपुट्स और ऐड हो जाएंगे। ठीक है, पहला जो रो होगा वो जीरो क्रॉस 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 होगा और सब में जीरो आ जाएगा। फिर इसके बाद इनेबल इक्वल टू वन हो जाएगा और एट डिफरेंट पैटर्न्स के लिए एक टर्मिनल हमेशा एक्टिव रहेगा, वो आप इजीली इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। ठीक है, मैंने आपको एक आइडिया दे दिया। So in this way we can implement decoder. ठीक, thank you.